नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज है 19 मार्च और MPTET का St Shift का पेपर हो चुका है, जिसमें 41 प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। जो प्रश्न पूरे पूरे दिए उनके उत्तर आपको मिलेंगे, साथ में टॉपिक भी आपको बताए जाएंगे कि किस प्रकार के टॉपिक आज देखने को मिले हैं, क्या चेंजेस आए हैं और आपको किस प्रकार की तैयारी करनी चाहिए, सभी हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे। तो आपको स्किप नहीं करना है, जो प्रश्न आपने बताए उसके उत्तर भी आपको बताएंगे, तो स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा देखना है और अंत में हमें जरूर बताना है कि आज का जो वीडियो है वो आपको कैसा लगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। हम यहाँ पर हम हमेशा एक नंबर आपको देते हैं nine three two nine zero six double two eight five पे नंबर आप सेव कर लीजिएगा। आपके यदि अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुई है, कल है, परसों है या फिर आने वाले तारीख को है, तो आप हमें इस नंबर पर जैसे एग्ज़ाम हॉल से बाहर निकले उसके तुरंत बाद प्रश्न बताएंगे, उसके बाद में कौन से टॉपिक पूछे गए हैं इसके बारे में जानकारी देंगे। आपको इस नंबर पर तत्काल देना है ताकि हम आने वाले बच्चों को अपडेट कर सकें कि किस प्रकार का प्रश्न आ रहा है और किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। बात करते हैं हम कि किस प्रकार का आज प्रश्न पूछा गया था, प्रश्न पत्र कैसा था। तो यहाँ पर हिंदी, संस्कृत और गणित, इन तीनों विषय के बारे में आपको बता दूं, जो पंद्रह नंबर के आपके विषय से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं वो ज़्यादा टफ प्रश्न नहीं पूछे जा रहे हैं। मेरा मानना ये है कि आप अभी आपके पास जो समय बचा है वो सिर्फ और सिर्फ पेडागोजी पर ध्यान दें, किस प्रकार से पेडागोजी को हल किया जाता है। उसके बाद में यहाँ पर जो पेडागोजी पूछी जा रही है थोड़ी सी डीपली पूछी जा रही है, यानी कि आप वहाँ पर यदि सोच समझ के हल करेंगे तो आप आसानी से हल कर सकते हैं। आप जो अन्य विषय हैं, यानी कह सकते हैं कि जैसे हिंदी हुआ, गणित हुआ, उसके बाद में संस्कृत हुआ, इनके जो विषय वाइज जो पंद्रह प्रश्न पूछे जाते हैं गद्यांश पद्यांश में से, उसमें आपको कम समय देना है, कम से कम। बाकी जो समय बचे उसमें गद्यांश और पद्य, सॉरी पेडागोजी में आपको ध्यान लगाना है, क्योंकि उसमें ध्यान लगाकर यदि आप आंसर देंगे, विश्वास है कि आप अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको पेडागोजी पर ध्यान देना है। यदि आपके कुछ समय बचा है या फिर कल परसों और आने वाले समय में आपकी एग्जाम है तो पेडागोजी पर आप ध्यान दे लीजिएगा, आपके अच्छे अंक प्राप्त होंगे। सबसे पहले यहाँ पर पर्यावरण अध्ययन की हम बात करेंगे। पर्यावरण अध्ययन में क्या पूछा गया, तो यहाँ पर देखिए अंतरिक्ष विज्ञान से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं। आज एक से दो प्रश्न पूछे गए अंतरिक्ष विज्ञान से। सबसे पहले प्रश्नों की बात करें तो अधिनियम से प्रश्न पूछा गया था कि जन संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था। तो जितने भी अधिनियम है कब लागू हुए इनके सन याद कर लेना है। जन संरक्षण अधिनियम पूछा गया था तो ये उन्नीस सौ चौहत्तर को लागू हुआ था। वन से संबंधित प्रश्न आज पूछा गया था कि सर्वाधिक सागौन के जो वृक्ष हैं वो कहाँ पर पाए जाते हैं, तो ये मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। जमीन से हवा में मार करने वाली या फिर सतह से हवा में वार करने वाली मिसाइल कौन सी? यहाँ पर देखिए सतह से हवा में वार करने वाली मिसाइल के बारे में पूछा गया था। चार विकल्प थे, एक विकल्प ऐसा था जो जमीन से हवा में वार करने वाली मिसाइल का था। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट मिसाइल जो कि जमीन से हवा में वार करने वाली है उनके नाम मैं बता देता हूँ, आपको कमेंट्स के माध्यम से बताना है आपके चार विकल्प कौन कौन से थे। आकाश मिसाइल, त्रिशूल मिसाइल, बराकाट और पृथ्वी एयर डिफेंस। ये सभी जो मैंने चार नाम आपको बताए हैं ये ज़मीन से हवा में मार करने वाली मिसाइलों के हैं। तो इनमें से कौन से नाम थे या फिर और भी नाम हो सकते हैं, लेकिन मैंने चार यहाँ पर नाम रखे हैं। आपको कमेंट्स के माध्यम से बताना है कि आपके विकल्प में क्या था। देखिए, वैसे तो जो एग्ज़ाम होती है उसमें ज़्यादातर शुद्ध जल का पीएच मान पूछा जाता है, लेकिन यहाँ पर आज पूछा गया है शुद्ध जल का बीओडी मान। बीओडी मान शुद्ध जल का पूछा गया तो आपका सही आंसर होगा पाँच पीपीएम से कम होता है। कितना? पाँच पीपीएम से कम होता है शुद्ध जल का बीओडी। लेकिन प्रदूषित जल का बीओडी मान पूछा गया होगा तो वहाँ पर सत्रह पीपीएम से ज़्यादा होता है। कितना? सत्रह पीपीएम से ज़्यादा होता है प्रदूषित जल का बीओडी मान। यदि शुद्ध जल का पूछा आज है तो कभी ना कभी आने वाले टाइम में प्रदूषित जल का बीओडी मान भी पूछा जा सकता है, तो आपको ध्यान देना है सत्रह पीपीएम से ज़्यादा होता है। और पीएच मान तो सभी को पता है कि शुद्ध जल का जो पीएच मान होता है वो कितना होता है, सात होता है। देखिए, भारत का जो पहला अंतरिक्ष यान है इसके बारे में पहले भी पूछा जा चुका है, यानी कि दो तीन बार प्रश्न आ चुका है और आज भी ये प्रश्न पूछा गया था कि भारत का पहला अंतरिक्ष यान कौन सा था, तो वो था आर्यभट्ट, जिसके बारे में आपको सभी को पता है। और ये लॉन्च कब किया गया था? 19 अप्रैल 1975 को लॉन्च किया था। देखिए, फसल से संबंधित एक बार और प्रश्न पूछा गया था कि फसल से संबंधित कौन सा त्यौहार नहीं है। ये प्रश्न पहले भी पूछा जा चुका है। कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो कि रिपीट हो रहे हैं, तो आपको सभी प्रश्नों को ध्यान में रखना है। जितने भी अभी तक वीडियो हमने बना रखे हैं, कौन से प्रश्न यानी कि कह सकते हैं कि पाँच मार्च से अभी तक जो प्रश्न वहाँ पर बता दिए गए हैं उनको एक बार पढ़ लीजिएगा, ताकि जो प्रश्न रिपीट हो तो आप तत्काल वहाँ पर आंसर लगा सके। देखिए, प्रश्न पहले भी पूछा गया था कि फसल से संबंधित कौन सा त्यौहार नहीं है। अब चार विकल्प के अनुसार आप वहां पर राइट आंसर लगा सकते थे। पीने योग्य पानी कौन सा है, इस प्रकार का प्रश्न पूछा गया था, जिसमें भूमिगत जल और भी तीन चार विकल्प थे, उसके बारे में जानकारी नहीं प्राप्त हुई। यदि आपको पता है चार विकल्प कौन से थे तो आप बता सकते हैं, जैसे भूमि भूमिगत जल था और तीन विकल्प कौन से थे उसके बारे में आप कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं। अभ्यारण्य से देखिए, अभ्यारण्य से एक शिफ्ट या फिर एक दिन छोड़कर डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो अभ्यारण्य से जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तीस से चालीस प्रश्न हम अपलोड कर चुके हैं एक वीडियो के माध्यम से, तो उसको देख सकते हैं। सभी के सभी इंपॉर्टेंट वहाँ पर अभ्यारण्य और आपको ध्यान मिल जाएंगे, तो उनको देख लीजिएगा। पी एस एल वी से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था। खेल से डेली प्रश्न पूछा जा रहा है। खेल से एक वीडियो हम थोड़ी देर पहले बाद यानी कि आज ही ना शाम तक आपको एक वीडियो देंगे जिसमें सौ प्रश्न और रहेंगे, उस वीडियो को भी देख लीजिएगा। अभी तक हम तीन वीडियो अपलोड कर चुके हैं, लगभग तीन सौ प्रश्न आपको दे चुके होंगे शाम तक। यदि आपने वो तीनों वीडियो नहीं देखे तो उनको देख लीजिएगा। यहाँ पर खेल से संबंधित संबंधित डेली प्रश्न पूछा जा रहा है, आप कौन सा पूछा गया था इसके बारे में मुझे जानकारी नहीं है। यदि आज आपका पेपर था तो आप कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं। और मैं आपसे आग्रह करूंगा कि जो प्रश्न यहाँ पर मैं नहीं बता पा रहा हूँ और यदि आज आपका पेपर था तो आप कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं बच्चों को कि किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए हैं और कौन कौन से टॉपिक से प्रश्न पूछे गए हैं, ताकि जो आने वाले बच्चों का पेपर है उनको पता चल सके। तो यहाँ पर वन से संबंधित प्रश्न जैसा कि मैंने आपको बताया, अधिगम से प्रश्न पूछा गया था, इसके बारे में भी आपको बता चुका हूँ। बात करें हिंदी की, तो हिंदी में गद्यांश और पद्यांश तो आपका पंद्रह नंबर का पूछा ही जा रहा है, जो कि आप वहीं से देख के उसी में से देख कर हल कर सकते हैं, जिसमें 15 प्रश्न पूछे जा रहे हैं, उसमें 4 से 5 प्रश्न आपके व्याकरण से भी पूछे जा रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर पूछा गया है प्रतिदिन, प्रतिदिन में कौन सा समास है, तो प्रतिदिन में कौन सा समास होगा, अव्ययीभाव समास होगा। संधि आपसे डेली पूछी जा रही है, अलंकार आपसे डेली पूछे जा रहे हैं, विभक्ति आपसे डेली पूछी जा रही है। यदि आपकी हिंदी अच्छी है, संस्कृत जैसे कह सकते हैं कि व्याकरण अच्छी है, तो उसको यदि अभी आपके पास समय बचा है तो उसको मत पढ़िएगा बिल्कुल भी। यदि आपने उसको थोड़ा सा अच्छे से कवर कर लिया होगा तो आप सिर्फ पेडागोजी, सिर्फ पेडागोजी और पेडागोजी पर ध्यान दीजिएगा। यदि आपने वहाँ से अच्छे अंक प्राप्त कर लिए तो बाकी आपके जो ये अंक हैं ये कहीं नहीं जाएंगे, आप अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं यदि आपने पेडागोजी पर ध्यान दे लिया। यदि आप इन तीनों यानी गद्यांश, पद्यांश और गणित, गणित भी इतना टफ नहीं आ रहा है, आप सिंपल से प्रश्न आ रहे हैं उनको हल कर दीजिएगा और आप हल कर सकते हैं यदि आपने अच्छे से थोड़ा बहुत पढ़ा होगा तो गणित को। तो मैं यहाँ पर आपको फिर बताना चाहूँगा कि आप सॉरी पेडागोजी पर ध्यान दीजिएगा, वहाँ पर सोच समझकर आंसर दीजिएगा। बात करें हिंदी की और टॉपिक की, तो शब्द विशेषण से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, उपसर्ग से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। आज पेडागोजी में लेखन से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे। बात करें बाल विकास की, तो इसमें हमें प्रश्न प्राप्त नहीं हुए, लेकिन हम यहाँ पर टॉपिक आपको बता देते हैं। जीन पियाजे से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे, वाइगोत्स्की से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे, गार्डनर से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे। इन वैज्ञानिकों से आज प्रश्न पूछे गए थे। जीन पियाजे की जो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है उससे प्रश्न पूछे गए थे। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिसका आज पेपर था, वो यदि ये वीडियो देखते हैं तो वो कमेंट्स के माध्यम से बोलते हैं कि सर ये प्रश्न तो पूछे ही नहीं गए। देखिए, प्रश्न का मतलब ये नहीं कि जैसे हमने जीन पियाजे के प्रश्न बता बता दिया तो वहाँ पर डायरेक्टली आपसे प्रश्न पूछ लिया कि जीन पियाजे की अवस्था कौन सी है, जीन पियाजे का सिद्धांत कौन सा है, इस प्रकार से प्रश्न नहीं पूछे जा रहे हैं, डीपली प्रश्न पूछे जा रहे हैं। कोई बच्चे ऐसे होते हैं जिनको ये नहीं पता होता है कि किस सिद्धांत से संबंधित प्रश्न पूछा जा रहा है या फिर किस वैज्ञानिक से संबंधित प्रश्न पूछा जा रहा है। वही ज़्यादातर बच्चे कमेंट्स करते हैं कि सर ये प्रश्न नहीं पूछा गया था। तो यहाँ पर सिर्फ हम टॉपिक बताते हैं, कौन सा प्रश्न पूछा गया था ये हमें मालूम नहीं होता है, क्योंकि जो प्रश्न अभी पूछे जा रहे हैं बहुत ज़्यादा डीपली पूछे जा रहे हैं। जो बच्चे एग्जाम हॉल से बाहर निकलकर हमें प्रश्न बताते हैं वो उन प्रश्नों को नहीं बता पाते हैं, वो क्या कोई भी प्रश्न को नहीं बता पाता है। जो छोटे मोटे प्रश्न होते हैं, जैसे कि हमने शुरू में आपको बताया, इन जैसे प्रश्न को बच्चे बता पाते हैं, उनको ये याद रहते हैं छोटे मोटे प्रश्न। लेकिन जो बड़े बड़े प्रश्न होते हैं, पेडागोजी के प्रश्न होते हैं, उन प्रश्नों को वो याद नहीं कर पाते हैं। सिर्फ वहाँ पर यह बता सकते हैं कि सर इस टॉपिक से प्रश्न पूछे गए थे, तो ये आप ही के द्वारा बताए गए प्रश्न हैं। वो अवस्थाओं से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, उपचारात्मक शिक्षण से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। गणित की हम बात करें तो अनुपात समानुपात से तो डेली प्रश्न पूछे जा रहा है, आज 2 से 3 प्रश्न देखने को मिले। आरोही अवरोही क्रम से आज प्रश्न पूछा गया था। भाज्य अभाज्य से संबंधित आज प्रश्न देखने को मिला। चिन्ह परिवर्तन से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं। संख्या पद्धति से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं। विभाज्यता के नियम से एक शिफ्ट या दो शिफ्ट में या फिर एक दिन या दो दिन छोड़ के डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं। आयु से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और कोण, यहाँ पर कोण लिखा हुआ ध्यान दीजिएगा, जो कोण है उससे संबंधित प्रश्न पूछा गया था आज, वर्गमूल से प्रश्न पूछा गया था, जोड़ घटाव से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो ज़्यादा टफ नहीं है। यदि आपने थोड़ा बहुत भी मैथ्स को करा होगा, पढ़ा होगा, तो आप आसानी से वहाँ पर प्रश्नों को हल कर सकते हैं। पर यह जरूर हो सकता है कि जो प्रश्न संख्या है गणित की वो कम हो और पेडागोजी उसमें ज़्यादा आपको दे दी गई हो, ये जरूर हो सकता है। लेकिन जो प्रश्न वहाँ पर पूछे जाएंगे वो ज़्यादा टफ नहीं होंगे। तो संस्कृत की हम बात करें तो कारक से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे। यहाँ पर जो गद्यांश और पद्यांश है उसी में प्रश्न पूछे जाते हैं व्याकरण के। तो कारक से पूछे गए थे, लकार से पूछे गए थे, संधि से प्रश्न पूछे गए थे, अलंकार से प्रश्न पूछा गया था संस्कृत में, और प्रत्यय से प्रश्न पूछा गया था और उपसर्ग से प्रश्न पूछा गया था। टोटल 41 प्रश्न यहाँ पर आपको बता चुके हैं। तो जो हम प्रश्न यहाँ पर बताते हैं वो आप ही के द्वारा बताए जाते हैं। हम यहाँ पर किसी भी प्रकार से प्रश्न को नहीं लाते हैं या फिर हमारे द्वारा इनमें एक भी प्रश्न को इंक्लूड नहीं किया जाता है। जो प्रश्न आपके द्वारा बताए जाते हैं वही हम यहाँ पर ला के आपको बताते हैं। हमने एक नंबर आपको दिया है, वो नंबर सेव कर लीजिएगा। आपका यदि पेपर है तो आकर हमें प्रश्न और टॉपिक जरूर बताइएगा। तो हम जल्द ही दोस्तों सेकंड शिफ्ट में मिलते हैं। जब तक के लिए धन्यवाद।